प्रेक्ट नमबर वन क्या आप जानते हैं ट्रेन की लास्ट बोगी पर एक्स का निसान क्यों होता है यह ट्रेन का आखरी कोछ है जिसको देखकर रेल्वी के करमचारी पता कर लेते हैं कि ट्रेन पूरी तरह से गुज़र चुकी है एक्स का मार्क ट्रेन पर नहीं दिखाई देता है तो माना जाता है कि ट्रेन पूरी नहीं आई है ऐसे में तुरन तापत कालिल करवाई सुरू की जाती है फैक्ट नमबर दू दुनिया के सबसे महली लकड़ी अफैर की ब्लैक वूट है जिसको भारतिय की रुपिय में 7 लाग परती कीलो के हिसाब से मिलता है अफैर की प्लैकूट छेक से तयार होने में 7 साल का समय लगता है जिससे फरनीचर सानाए पासरी सही की गितार बनाए जाते हैं जो की बहुत ही कींती होती है फैक्ट नमबर 3 क्या आप जानते हैं कि रेल के डिबे में लाल और निले रंग की धारियां क्यों दी जाती है इससे या पता चलता है कि या डिपा गर्वती में लाव और विकलान लोगों के लिए है ताज महल की सलाना कमाई 25 क्रोड रुपिय है रेल के जिन जिन डिपो में हरी और वाइट रंग की धारियां खीची हुई होती है वह डिपा केवल महलावों के लिए होती है उन डिपो में पुरुसों का जाना एलाव नहीं होता है फैक्ट नमबर चार भारत का एक ऐसा रेल्वे स्टेशन जहां सिर्फ महलाएं करमचारी है उसका स्टेशन का नाम माटूंगा रेल्वे स्टेशन है जो मुंबई के अधिन इस्टित है जैसे की कोच का नमबर 0122 हो तो इसका 01 का मतलब यह कोच 2001 में बनाया गया है और इसके बाद का नमबर डिपे का सेरियल नमबर होता है गार्यों के टायर काले ही क्यों होते हैं तो कच्चा रबड हलके पीली रंक होता है लेकिन टायर बनाने के लिए कार्बन मिला जाता है ताकि रबड जल्दी ना घिसे और मजबूती भी बहुत ही अच्छी बनी रहे टायर बनाने के लिए कार्बन मिला जाता है जो की ही होते हैं 90 Crore का गुलाब यह दुनिया का सबसे महांगे क्लाब है जिसका नाम जोली ट्रोज है इसके कीमत 90 Kool रुपय हूथ है इसको कीमत अधिक इसलिए है क्योंकि इसे देविरि दे युसठी नाम के वेति ने गुलाब से मिलाकर बनाया था जिसको तैयार होने में 15 साल का समय लगा था